अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है सब लोग ठीक ठाक होंगे और अपने एग्ज़ामिनेशन की तैयारियों में मसरूफ़ होंगे। ख़ास तौर पे तमाम तर मैट्रिक के तलबा जिनकी डेट शीट भी अनाउंस हो चुकी है और इसके साथ साथ इंटरमीडिएट के तलबा जिनके मैट्रिक के फ़ौरन बाद एग्ज़ाम्स जो है वो स्टार्ट हो जाएंगे। तो आज एक ऐसी खबर है जिसको सुन के अब बेशक आप लोगों को ये लगे कि जी ये खबर इम्पॉर्टेंट नहीं है या ये न्यूज़ टाइम वेस्ट है, बट मैं आपको बता दूं कि कुछ लोगों के लिए ये न्यूज़ इम्पॉर्टेंट है। हमारा मकसद हर किस्म की एजुकेशनल कंटेंट को एक्सीड करना है, उसको फैलाना है, उसके बारे में आप लोगों तक इंफॉर्मेशन पहुंचानी है। तो एजुकेशन सिस्टम के अंदर सिर्फ मैट्रिक और इंटरमीडिएट नहीं आते, यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स भी आते हैं, मिडिल के स्टूडेंट्स भी आते हैं, प्राइमरी, सेकेंडरी, हर किस्म के स्टूडेंट्स आते हैं। तो प्लीज़ ख़बर को जलने चलने दिया करें और ये खबर मैट्रिक के तलबा के लिए नहीं है, इंटरमीडिएट के तलबा के लिए भी नहीं है, मगर ये एडमिशन से मुतल्लिक बहुत ही इम्पॉर्टेंट न्यूज़ है। हुकूमत ने तमाम तर सरकारी स्कूल्स में बाकायदा तौर पे अब मुहिम स्टार्ट कर दी है, जिसको हम दाखिले की मुहिम कहते हैं। एडमिशन्स की एक मुहिम स्टार्ट हो चुकी है क्योंकि फ़ाइनल एग्ज़ाम्स हो चुके हैं, नर्सरी ता एट्थ क्लास तक के सबके एग्ज़ाम्स हो चुके हैं। पिछले दिनों में बहुत सारे मसाइल आए थे, स्टूडेंट्स भी परेशान थे और उनके पेरेंट्स भी परेशान थे कि सरकारी स्कूल्स में कोई भी इम्प्लीमेंटेशन नहीं होती, ना कोई बुक्स प्रोवाइड की जाती हैं, साथ ही साथ उनके एग्ज़ामिनेशन में भी डिले आ रही थी, फाइनल एग्ज़ाम्स में भी मसाइल आ रहे थे। तो अभी तो काफ़ी स्कूल्स में एग्ज़ाम्स चल भी रहे हैं, काफ़ी सरकारी स्कूलों की मैं बात कर रही हूँ, अभी तो एग्ज़ाम्स चल भी रहे हैं और अब बाकायदा तौर पे वहाँ पे दाखिलों की मुहिम भी शुरू कर दी गई है। मंसूर कादरी जो आपके एजुकेशन होल्डर हैं यहाँ के पंजाब के, वो तमाम तर चीज़ें एडमिशन से मुतल्लिक और इस तरह से चीज़ें जो है वो सरकारी स्कूल्स को उनके अंदर आते हैं, उन्होंने बाकायदा तौर पर इस मुहिम का आगाज़ कर दिया है। साथ ही साथ उन्होंने इस मुहिम में ख़ुद भी शिरकत की है ताकि सरकारी स्कूलों का मेयार जो है वो अच्छा बन सके। कोई ये ना कह सके कि प्राइवेट स्कूल्स अच्छे हैं और सरकारी स्कूलों में अपने बच्चों को दाखिला नहीं करवाना। ये एक चीज़ जो हमारे यहाँ सोसाइटी में बहुत कॉन्सेप्ट है कि सरकारी स्कूल वाले बच्चे तो फ़र्शों पर बैठते हैं और जो प्राइवेट स्कूल्स वाले हैं उनकी तो क्लासेस में एसी भी लगे होते हैं। तो ये चीज़ को ख़त्म करने के लिए हम सबको इसमें कोशिश करनी चाहिए कि हम सरकारी स्कूलों को प्रमोट करें, साथ साथ उनके रेलेवेंट जो भी न्यूज़ और अपडेट आए आप तक पहुंचाए। सिर्फ नेगेटिविटी ना आए कि जी बच्चे वहाँ पे टाटों पे बैठते हैं और फर्शों पे बैठते हैं, वहाँ फर्नीचर नहीं है, वहाँ कोई इम्प्लीमेंटेशन नहीं है।
अब जब कोई इम्प्लीमेंटेशन होती है तो हमारा प्लेटफॉर्म सबसे पहला वो प्लेटफॉर्म है जो हर चीज़ को वक्त पे आप लोगों तक पहुंचाता है, ताकि हम लोग नेगेटिव एस्पेक्ट के साथ साथ पॉजिटिव भी उसके जो भी ज़राए हैं और जो भी एस्पेक्ट्स हैं उन पे हम लोग गौर कर सकें। तो ये एक पॉजिटिव स्टेप है जो गवर्नमेंट उठा उठा रही है, जो सरकारी स्कूलों की बेहतरी के लिए है, तो इस पर भी बात करना ज़रूरी था। और I hope ये वीडियो तमाम तर स्कूल्स के तलबा लाजमी देखें, उनके पेरेंट्स भी लाजमी देखें जो अपने बच्चों को दाखिला करवाना चाहते हैं, क्योंकि पेट्रोल महंगा है, घी महंगा है, खाने की अशिया महंगी है, हर चीज़ महंगी है, तो अब एजुकेशन भी महंगी होने वाली है। तो सरकारी स्कूलों में अगर आप अपने बच्चों को दाखिला करवाते हैं तो वो बहुत बेहतर है कि आप अपने छोटे छोटे बच्चों को कामों पर भेजें, उससे बेहतर है एडमिशन्स की मुहिम जारी है और आप लोग अपने बच्चों को वहाँ पे जाके दाखिल करवा सकते हैं। फ़ीस भी बहुत मुनासिब होती है, कोई ना होने के बराबर होती है। अब तो किताबें भी आप लोगों को फराहम की जाएगी और फंड्स भी दिए गए हैं, तो आप लोग बेफिक्र होकर अपने बच्चों को सरकारी स्कूलों में एडमिशन करवाएं। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। साथ ही साथ मैं दोबारा आऊँगी एक और यूज़फुल और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, ताकि आप लोग जितने भी स्टूडेंट्स एग्ज़ाम्स के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं उनकी भी साथ साथ हेल्प होती रहे। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आप सब लोगों को कामयाब करे। आप लोग पाकिस्तान का मुस्तकबिल हैं और पाकिस्तान का मुस्तकबिल संवारे। मुझे दें इजाज़त, अल्लाह निगहबान, अल्लाह हाफ़िज़।